नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 11 जून 2022 के डेली न्यूज़ एनालिसिस में आपका स्वागत है। थोड़ा सा लेट आ रहा है दोस्तों डेली न्यूज़ एनालिसिस, आज छुट्टी थी तो लंबे समय तक सोता रह गया। इसके जस्ट बाद आपको एडिटोरियल भी मैं अवेलेबल करवा दूंगा। आज कौन-कौन सी न्यूज़ डिस्कस करने वाले हैं, तो NEET-PG मतलब ये जो national eligibility cum entrance test है मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए, वो जो पोस्ट ग्रेजुएट वाले जो कोर्सेज होते हैं उसके लिए कुछ लगभग डेढ़ हज़ार सीटें खाली पड़ी थी। और ये मैं बात कर रहा हूँ 2021 की counselling की। तो उसको भरने के लिए सुप्रीम कोर्ट में केस पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे क्या बोला, आप सोचिए 2022 का counselling सीजन आने वाला है और अभी 2021 की खाली सीटों पे counselling की डिमांड हो रही है। तो क्या सुप्रीम कोर्ट सामने दलीलें गई, सुप्रीम कोर्ट ने क्या व्यू पॉइंट दिया, इसको देखेंगे। फिर भाई Racial purity के लिए इंडिया के अंदर एक प्रोजेक्ट चलाया जाने वाला था, जीन को एनालाइज करके। जो भी ह्यूमन ग्रुप्स का जीन है ना, उस जीन को उठा के कितनी उस जीन में इंटरमिक्सिंग हुई है, क्या ओवरऑल रेशियल एवोल्यूशन हुआ है ह्यूमंस का पिछले दस हज़ार सालों में, खासकर इंडिया के अंदर, इंडिया के पॉपुलेशन ग्रुप्स को स्टडी करवाई जा रही थी। हालांकि इस स्टडी को बहुत हद तक क्रिटिसाइज किया जा रहा है, क्या है पूरा मैटर, इसको देखेंगे। चाइना ने बोला है कि जरूरत पड़ी तो ताइवान के लिए हम जंग भी कर देंगे, क्या बोल रहे हैं इसको देखेंगे। कुडनकुलम रिएक्टर्स के लिए न्यूक्लियर फ्यूल एक बड़ी हाई क्वालिटी का दिया है रशिया ने। Kudankulam national nuclear power plant जो तमिलनाडु में चल रहा है, उन्नीस सौ अट्ठासी से प्रोजेक्ट जारी है। तो इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में जो न्यूक्लियर पावर प्लांट चल रहे हैं उसके लिए जो फ्यूल प्रोवाइड किया जा रहा है अब वो हाई क्वालिटी का, वो रशिया के जड़े हाई लेवल के जो प्लांट्स हैं न्यूक्लियर वाले, चाइना में भी ये इस्तेमाल होता है, इसको देखेंगे। फिर इस यूक्रेन, यूक्रेन रशिया वॉर के चलते सूरत की डायमंड इंडस्ट्री हिल गई है। किस प्रकार से हिल गई है, कैसे लोगों का एम्प्लॉयमेंट जा रहा है, इसको समझेंगे। और हिस्टोरी से रिलेटेड भी यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, उसको भी हम लोग यहाँ देखने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ आपसे जुड़ता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन के लिए, और हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, एम्बिगस। एम्बिगस मतलब क्लियर नहीं है, एक से ज्यादा इंटरप्रिटेशन, जैसे कि पॉलिसी ऑफ स्ट्रैटेजिक एम्बिग्यूटी। तो यूएसए की पॉलिसी है ताइवान के ऊपर स्ट्रैटेजिक एम्बिग्यूटी की, मतलब हम क्लियर नहीं है। तो कल के डेट में चाइना अटैक करता है ताइवान के ऊपर, तो यूएस क्लियर नहीं है कि वो ओपनली ताइवान की मदद में जाएगा या नहीं जाएगा, वो उस समय पे डिसाइड होगा जब अटैक होगा। इसको बोलते हैं एम्बिगस, मतलब क्लियर नहीं है कि आप क्या करने वाले हो, या फिर जो कुछ भी आप बोल रहे हो उसके कई मतलब निकलते हैं, मोर देन वन इंटरप्रिटेशन, समझ गए। आगे चलते हैं। पहली news, Supreme Court rejects plea for special counselling for NEET-PG। तो भैया NEET-PG 2021 का जो counselling सेशन था, इसमें लगभग एक हज़ार चार सौ छप्पन सीटें खाली पड़ी थी। टोटल चालीस हज़ार सीटों की counselling हुई थी NEET-PG 2021 में, इसमें से एक हज़ार चार सौ छप्पन खाली रह गई थी। अब मैं बता दूं, ये एक हज़ार चार सीटें नॉन क्लिनिकल सीट्स हैं, मतलब इनमें ज़्यादातर जो सीटें हैं ना, वहाँ पे बच्चों को डॉक्टर बनने का मौका नहीं मिलेगा। वो मेडिकल फील्ड में जो पढ़ाई वगैरह करने वाला जो फील्ड है उसके लिए ये नॉन क्लिनिकल सीटें होती हैं। और बहुत सारे केसेस में यहाँ पे बताया गया सरकार के द्वारा और मेडिकल counselling कमेटी के द्वारा सुप्रीम कोर्ट को कि देखिए साहब, हर साल इस प्रकार की बहुत सी सीटें खाली छूट जाती हैं। क्यों? क्योंकि भाई देखिए, इन सीटों पे जो भी पढ़ाई करेगा उसका खर्चा मेडिकल का उतना ही होगा, लेकिन एट the end job मिलेगी नहीं मिलेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो हर साल ऐसा होता है कि NEET-PG की counselling में ये जो बहुत सी नॉन क्लिनिकल सीट्स हैं वो खाली छूट जाती है, बच्चे इसमें जाना ही नहीं चाहते। तो ये लॉजिक जब सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुंचा तो जो वैकेशन बेंच है जस्टिस एम आर शाह की और अनिरुद्ध बोस की, वैकेशन बेंच पता है ना भैया, छुट्टियां चल रही हैं गर्मी की। अब गर्मी की छुट्टियों के समय पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस आराम कर रहे हैं, लेकिन कुछ जजेस को यहाँ पे ड्यूटी दे रखी है छुट्टी के समय पे, इसको बोलते हो वैकेशन बेंच। मतलब सुप्रीम कोर्ट वैकेशन पे है, बट फिर भी इंपॉर्टेंट चीज़ों के ऊपर बहस होती रहे, इसलिए कुछ जज काम पे हैं। तो अभी जो छुट्टी के दौरान जज काम पे हैं वो बोलोगे आप वैकेशन बेंच। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि भैया 8 से 9 राउंड ऑफ counselling NEET-PG 2021 के ऑलरेडी हो चुके हैं। इस counselling के दौरान इन 1456 सीटों में किसी ने इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया। तो जब इंटरेस्ट दिखाया नहीं है, ऑलरेडी 2021 का एकेडमिक ईयर डेढ़ साल से आगे खिंच गया है पैंडेमिक के चलते, तो अब क्या गारंटी है कि स्ट्रे counselling करके आपकी सीटें भर जाएंगी? 8 से 9 राउंड्स ऑफ counselling में जब ये सीटें नहीं भरी तो अब कैसे आप सीटें भरवा लोगे? प्लस सुप्रीम कोर्ट का बोलना है कि अब अगर आप इन सीटों की counselling करवाते हो तो कंफ्यूजन होगा, क्योंकि NEET-PG 2022 की counselling होने वाली है और उससे जस्ट कुछ महीने पहले आप 2021 की इन 1456 सीटों की counselling बना दो, तो पूरा का पूरा जो एकेडमिक ड्यूरेशन है, जो एकेडमिक आप कह सकते हो शेड्यूल है, वो डिस्टर्ब हो जाएगा, केओस सा हो जाएगा, कंफ्यूजन सा हो जाएगा, क्योंकि जस्ट अभी 2021 की 1456 सीटों की counselling होगी और फिर कुछ महीने बाद पीजी 2022 की होगी, तो ये सही नहीं है। अच्छा, खास बात यहां पे ये है कि ये डिसीजन मतलब ओवरऑल इन 1456 सीटों के ऊपर counselling होनी चाहिए, ये लेके कौन पहुंचा, ये मुद्दा लेके कौन पहुंचा कोर्ट के पास? तो भैया एक पिटीशन फाइल की गई थी ग्रुप ऑफ डॉक्टर्स के द्वारा, जिसको आस्था गोयल लीड कर रही थी, फिर सीनियर एडवोकेट रचना श्रीवास्तव थी, एडवोकेट चारू माथुर, मिलिंद कुमार थे। इन्होंने बोला कि भाई देखिए 1456 सीटें खाली पड़ी हुई हैं, पैंडेमिक के समय पे पूरी दुनिया में डॉक्टर्स की कमी है, इंडिया के अंदर डॉक्टर्स की कमी है, तो हम ये सीटें खाली कैसे सोच सकते हैं जब हमको डॉक्टर्स की कमी है। सरकारी जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव थे एडिशनल सॉलिसिटर जनरल बलबीर सिंह साहब हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से, इन्होंने बोला कि साहब ये सीटें ज़्यादातर नॉन क्लिनिकल सीटें हैं, 1100 प्राइवेट कॉलेजेस में, 300 आप कह लो गवर्नमेंट कॉलेजेस में। तो इन सीटों पे बच्चे इसीलिए एडमिशन नहीं लेते क्योंकि यहाँ पे नौकरी के प्रॉस्पेक्ट्स बहुत कम होते हैं। अगर आपको एनाटॉमी वगैरह पढ़ानी है तो उस कंटेक्स्ट में जो पढ़ाने की टीचिंग प्रोफाइल में इंटरेस्टेड है वो इन सीटों को भरता है।
अब इस कंटेक्स्ट में भाई बहुत सारे लोगों को ये सीटें नहीं पसंद आती तो वो नहीं भरते हैं। और हर साल मतलब सरकार का ये स्टैंड और ये बात सही भी है कि हर साल ऐसी बहुत सी सीटें खाली छूट जाती हैं। वो सीटें जहां पे नौकरी के प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे नहीं हैं, आप प्रॉपर डॉक्टर नहीं बन रहे हो, लोग उन सीटों को लेते ही नहीं। खासकर प्राइवेट में तो बिल्कुल ही नहीं लेते, क्योंकि प्राइवेट में खर्चा अच्छा खासा लग जाता है, सरकारी में फिर भी कम खर्चा लगता है। तो इसीलिए ये सीटें हर साल खाली रहती हैं। तो इनका अभी काउंसलिंग कराना कंफ्यूजिंग होगा, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने भी क्लियरली यहाँ पे बोल दिया है कि भाई देखिए, जब ऑलरेडी आठ से नौ राउंड हो गए, आपका नहीं हुआ, तो फिर अब अलग से स्ट्रे काउंसलिंग क्यों करवा रहे हैं? हालांकि फाइनल डिसीजन अभी आना बाकी है, लेकिन अभी अगर NEET-PG 2021 की स्ट्रे काउंसलिंग करवाएंगे चौदह सौ छप्पन सीटें खाली के लिए, तो NEET-PG 2022 की काउंसलिंग यहां पे डिस्टर्ब हो जाएगी। ये सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली बोल दिया है। मतलब ओवरऑल सरकार के फेवर में डिसीजन जाता नजर आ रहा है। NEET-PG बात की जाए तो भैया national eligibility cum entrance test post graduate है, क्वालिफाइंग और रैंकिंग एग्जामिनेशन है। जो भी post graduate doctor of medicine, master of surgery या डिप्लोमा कोर्सेज करना चाहता है वो ये एग्जाम देता है। इससे पहले जो एग्जाम होता था NEET-PG से पहले, वो होता था भाई आपका A I P G M E E, all India post graduate medical entrance examination. अब इसको आप NEET-PG बोलते हो। इस एग्जाम को कंडक्ट करवाया जाता है नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन के द्वारा, और जो काउंसलिंग और सीट अलॉटमेंट होता है वो directorate general of health services करता है। अभी आप देखो तो NEET-PG post graduate level के, अंडर ग्रेजुएट लेवल के लिए जो एग्जाम है ना, उसको बोलते हैं NEET UG, under graduate national eligibility cum entrance test. ये एक India pre medical entrance test है। जो लोग under graduate medical courses, dental courses जैसे कि बीडीएस, आयुष, जैसे कि B A M S, B U M S, B H S M S में जाना चाहते हैं, वो अंडर ग्रेजुएट देते हैं। अंडर ग्रेजुएट की पढ़ाई पूरी करने के बाद ही आप पीजी, NEET-PG दे सकते हो, अगर आप फर्दर पढ़ाई करना चाहते हो। जैसे कि होता है ना कि बीएससी कर ली फिर एमएससी कर ली, मतलब मेडिसिन में पीजी। देखिए मेडिसिन में डिग्रीज बहुत मैटर करती हैं। जितनी ज़्यादा डिग्रीज आपने मेडिसिन में ले रखी हैं उतना ज़्यादा आपका एक्सपोजर माना जाएगा, आपकी पढ़ाई की इंटेंसिटी माना जाएगी। उसके बाद फिर ट्रेनिंग, और फिर बड़े डॉक्टर जो बनते हैं ना, उनके नाम के सामने बहुत से डेजिग्नेशंस लगे रहते हैं, और वो डेजिग्नेशंस उन्होंने बहुत पढ़ाई करके पैदा मतलब अर्न किए होते हैं। GS paper two issues related to education में न्यूज़ काम आएगी। नेक्स्ट न्यूज़ है Ukraine war hit Surat diamonds industry hard. देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, संटी टाइप का एग्जाम्पल है, संटी मतलब इमोशनल टाइप का एग्जाम्पल है, सॉरी फॉर my word अगर किसी को बुरा लगा हो। मितोष पटेल नाम के अड़तीस साल के इंडिविजुअल स्कूल ड्रॉप आउट है, अट्ठारह हज़ार रुपया ये महीना कमाते थे, तीन घंटे दिन में डायमंड्स को पॉलिश और कट करके। इनका राजकोट डिस्ट्रिक्ट में घर है, इनके घर के बगल में छोटे से कमरे में ये डायमंड्स की पॉलिशिंग कटिंग करते थे। अगर आपको ना पता हो, वैसे आपको पता होगा, मैं आपको बता दूं कि भाई देखिए इंडिया डायमंड की कटिंग और पॉलिशिंग का हब है।
ओके, बॉम्बे में मुंबई कस्टम्स के अंदर एपीएससी नाम का एक कमिश्नरेट आता है। इसके अंदर पीसीसीसी की एक आप कह लो you know department बनाया गया। वहां पे क्या होता है कि दो सेक्शन है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट। जो रॉ डायमंड्स होते हैं ना फॉरेन कंट्रीज से, साउथ अफ्रीका से, और जहां जहां पे भी माइनिंग, अफ्रीका से माइनिंग करके जो रॉ डायमंड्स हैं बिल्कुल बड़े बड़े, वो इंडिया के अंदर आते हैं। उसके बाद उनकी पॉलिशिंग होती है, कटिंग होती है, ठीक है ना। उनको सॉलिटेयर में कन्वर्ट करना है, नॉर्मल डायमंड में कन्वर्ट करना है। कटिंग करने के बाद वो चमकते हुए डायमंड बनते हैं, फिर वो देश के बाहर एक्सपोर्ट कर दिए जाते हैं। और फिर अगर आप न्यूयॉर्क की वॉल स्ट्रीट में या फिर लंदन की पिकाडली स्ट्रीट में, ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट में जाओगे तो वही इंडिया के एक्सपोर्ट डायमंड वहां पे लाखों डॉलर में बिक रहे होते हैं। तो बेसिकली इंडिया में पॉलिशिंग और कटिंग होती है डायमंड्स की। तो ये जो पॉलिशिंग कटिंग होती है ये मेनली होती है गुजरात में। और गुजरात में भी अगर एक कोई एक शहर बहुत डोमिनेंट माना जाए तो वो है सूरत। सूरत के अंदर बड़े स्केल पे डायमंड्स को कट और पॉलिश किया जाता है। और इसके लिए जो रॉ मटेरियल है वो इंडिया में अवेलेबल नहीं है। ये रॉ मटेरियल आता है अफ्रीका से, ये रॉ मटेरियल आता है रशिया से। अब चूंकि रशिया यूक्रेन का वॉर छिड़ा हुआ है तो ये जो रॉ मटेरियल देने वाली कंपनी थी रोजाटोम, और भी बहुत सी कंपनीज थी, इनके ऊपर यूएस द्वारा सैंक्शंस लगा दिए गए और ये रॉ मटेरियल अभी आ भी नहीं पा रहा है। तो जो इंडिया के अंदर लोग थे, रफली पांच लाख लोग रूरल गुजरात में, जो कि डायमंड्स की कटिंग पॉलिशिंग में इन्वॉल्व थे, ये पिछले कई दिनों से जब से जंग चल रही है उनकी नौकरियां जा चुकी हैं। इससे पहले भी जब 2008 का रिसेशन आया था यूएसए के अंदर, तो यूएसए के अंदर डायमंड की सेल बंद हो गई थी। तो 35 दिनों के लिए आप देखोगे तो इंडिया के अंदर लोग जॉबलेस हो गए थे जो डायमंड की कटिंग पॉलिशिंग में इन्वॉल्व थे। और अब चूंकि ये रशिया यूक्रेन वॉर हुआ है तो जो रॉ मटेरियल थे वो रशिया से, ऑस्ट्रेलिया से, अफ्रीकन कंट्रीज से आते थे, साउथ अफ्रीका, जिम्बाब्वे, कॉन्गो से भी आते थे, वो रॉ मटेरियल्स भी आने बंद हुए, प्लस अमेरिकन मार्केट्स में डिमांड भी थोड़ी यहाँ पे कम होती नजर आ रही है। पचहत्तर परसेंट इन डायमंड प्रोडक्ट्स का जो कंजम्पशन है वो यूनाइटेड स्टेट्स में होता है। यूनाइटेड स्टेट्स की न्यूयॉर्क और बड़े बड़े शहरों की जो पॉश गलियां हैं वहां पे डायमंड वगैरह बेचे जाते हैं। इन डायमंड्स को बनाने के लिए, कट पॉलिश करने के लिए 27 से 30 प्रतिशत रॉ मटेरियल रशिया से आता है। अगर छोटी क्वांटिटीज को गिन लो तो ऑलमोस्ट 70 परसेंट रॉ मटेरियल रशिया से आता है। अब चूंकि रशिया में जंग चल रही है और बहुत सी रशियन कंपनीज के ऊपर यहाँ पे सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, तो इंडिया के अंदर जो कटिंग और पॉलिशिंग इंडस्ट्री है इसके ऊपर इंपैक्ट आ रहा है। लगभग इस सेक्टर में इंडिया के अंदर 12 लाख लोग काम करते हैं। 70 परसेंट ये जो वर्कर्स गुजरात में काम कर रहे हैं ये राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार और केरला के हैं। ज्यादातर ये जो काम है डायमंड की कटिंग और पॉलिशिंग का, इसको पटेल कम्युनिटी और जैन कम्युनिटी ओन करती है गुजरात के अंदर। और ये कम्युनिटी इस डायमंड के ट्रेड से काफी इन्फ्लुएंशियल हो चुकी हैं, काफी अमीर हो चुकी हैं। कोविड नाइन्टीन के पैंडेमिक के समय पे भी इन कम्युनिटीज को लगा था कि यार ये जो डायमंड की कटिंग पॉलिशिंग का धंधा ये कम पड़ जाएगा, यूएस में डायमंड ज्यादा बिकेंगे नहीं, बट एकदम से चीजें पलट गई। यूएस के जो यूथ्स है ना वो डायमंड और खरीदने लग गए। कोविड के पैंडेमिक के बाद सबको लगा था कि डायमंड्स में लोग इन्वेस्ट नहीं करेंगे, लेकिन डायमंड की सेल बढ़ गई भाई।
जबरदस्त। अगर आप देखो तो 2020-21 में 27 बिलियन डॉलर्स के डायमंड बिके, लेकिन 2021-22 में 37 बिलियन डॉलर्स के डायमंड एक्सपोर्ट किए इंडिया ने। Gems and jewellery export promotion council के अगर हम फिगर को माने, यूएस के यूथ्स और बड़े स्केल पे डायमंड खरीद रहे हैं कोरोना के आने के बाद। उनको लग रहा है कि डायमंड के अंदर जो उनकी इन्वेस्टमेंट है वो सेफ रहेगी। कई बार जब आप डायमंड खरीदने जाओगे ना किसी शॉप में, तो पता है वो आपको क्या पपलू देगा कि इस डायमंड की कीमत आगे आने वाले समय में बढ़ेगी, डायमंड जल्दी घिसेगा नहीं, वो नया ही रहता है। गोल्ड की तरह नहीं कि उसकी शाइन चली जाए, सिल्वर की तरह नहीं है, तो वो नया ही रहेगा, चमकता रहेगा। तो ऐसा बताते हैं जब भी आप खरीदने जाओगे, पपलू ही होता है एक प्रकार का, कि मान लो आपने एक लाख का डायमंड खरीदा, तो जब आप उसको तीन साल बाद बेचने जाओगे ना तो एक लाख से ज़्यादा ही का बिकेगा, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। तो बेसिकली डायमंड सेक्टर कहीं ना कहीं रिटर्न्स देता है, इसलिए यूएस के यूथ्स डायमंड्स में इन्वेस्ट करें। तो यूएस मार्केट में डायमंड की डिमांड बढ़ गई और उसकी कटिंग पॉलिशिंग इंडिया में हो रही, तो इंडिया में ओवरऑल बहुत लोगों ने इससे पैसा कमाया, बहुत लोगों को यहाँ पे नौकरियाँ मिली। और खुद प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस इनिशिएटिव को आगे लेके गए। उन्होंने बोला कि नहीं भाई, मैं वैल्यू एडिशन इंश्योर करूंगा डायमंड सेक्टर में, मैं चाहता हूं उसका हंड्रेड परसेंट बेनिफिट इंडिया के अंदर आए। चार सौ नई फैक्ट्रीज लगी हैं पिछले एक से दो सालों में जो कि ज्वेलरी बनाती हैं। अगर इंडिया में बात की जाए, अगले चार से पांच सालों में डायमंड इंडस्ट्री हर साल दस से पंद्रह परसेंट से बढ़ेगी। दुनिया में जितना भी डायमंड एक्सपोर्ट होता है सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत इंडिया करता है। साढ़े आठ लाख लोग डायरेक्टली इन्वॉल्व हैं डायमंड की इस इंडस्ट्री में। इंडिया ने 149.8 मिलियन कैरेट्स के डायमंड इंपोर्ट किए पिछले साल, जो कि इंक्रीज था 24.5 परसेंट का, और एक्सपोर्ट किए हमने 59.9 मिलियन कैरेट्स के। एक्सपोर्ट हमारा 28.3 परसेंट बढ़ा है। ओके, सूरत को डायमंड सिटी कहा जाता है इंडिया का। बहुत सारे लार्जर कटिंग और पॉलिशिंग ऑफ डायमंड यूनिट्स हैं इंडिया के अंदर। सूरत में ही बहुत सारे हैं जिनको आप सीपीडी बोलते हो। बहुत सारी सीपीडी को काठियावाड़ी जोन करते हैं, जो कि नॉर्दर्न गुजरात रीजन की एक ट्रेडर कम्युनिटी, एक बनिया मतलब आप कह सकते हो बिजनेस कम्युनिटी है। तो ये इंडिया की डायमंड इंडस्ट्री के बारे में हमने थोड़ी जानकारी यहाँ पे ली। GS paper three Indian economy और एम्प्लॉयमेंट में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है, Russia delivers more efficient nuclear fuel for Kudankulam reactors. Kudankulam reactors की अगर बात की जाए तो देखिए, इस प्लांट का कंस्ट्रक्शन इंडिया के अंदर शुरू हुआ 31 मार्च 2002 को, ठीक है ना। वैसे तो प्रोजेक्ट फाइनलाइज आपका 1988 में ही हो गया था। इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट साइन हुआ था 1988 में इंडिया रशिया के बीच में, और उसके बाद उसके ऊपर फॉलो अप हुआ 1998 में, 2008 में। जो फर्स्ट स्टेज थी जिसमें यूनिट नंबर वन और unit number two, unit number one बन के तैयार हो गया 2013 को, यूनिट नंबर टू बन के तैयार हो गया 2017 को। जो पावर यूनिट थ्री फोर है और फाइव सिक्स है, जो सेकंड और थर्ड स्टेज है KNPP के, वो अभी भी बन रहे हैं। मतलब कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट अभी भी और बनेगा। अब ये जो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है, जो कि Tirunelveli district of southern Tamil Nadu के तिरु कुडनकुलम जगह पे बन रहा है।
कंस्ट्रक्शन इसका 31 मार्च 2002 को शुरू हुआ था, कमीशन ये 2013 में हुआ। इसके शुरू होने से पहले भी बहुत प्रोटेस्ट हुआ, इसके शुरू होने के बाद भी बहुत प्रोटेस्ट हुआ, इसलिए 11 साल लग गए पहली यूनिट के कंस्ट्रक्शन की शुरुआत होने से पहले यूनिट के कमीशन होने के बीच में। अब इस कुडनकुलम के अंदर six V V E R one thousand reactors को इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ऑटम स्ट्रॉय एक्सपोर्ट नाम की एक रशियन स्टेट कंपनी बनाती है। और ओवरऑल इंडिया में टेक्निकल मदद कौन देता है? Nuclear power corporation of India limited. इसकी कैपेसिटी लगभग 6000 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी की है। ये जो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट्स है, अब हो क्या रहा है यहाँ पे, ये न्यूज़ क्या है? मैंने हमने तो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट के बारे में बात की। Rosatom state corporation of India Russia of Russia नाम की जो कंपनी है, इसने बोला है कि हम अब TVS two M nuclear fuel provide करेंगे कुडनकुलम प्लांट्स के लिए इंडिया में। देखिए, एक न्यूक्लियर पावर प्लांट के अंदर जो फ्यूल होता है ना, वो फ्यूल किस क्वालिटी का, ये बहुत चीज़ों पर डिपेंड करता है। क्योंकि देखिए, जो कोर रिएक्टर होता है उसके अंदर फ्यूल इंसर्ट किया जाता है। अब वो फ्यूल कितने लंबे समय तक चलेगा ये उस पर्टिकुलर प्लांट की एफिशिएंसी को डिसाइड करेगा। अगर फ्यूल कुछ महीनों तक चलता है तो जब वो फ्यूल आपने इंसर्ट किया है वो खत्म हो जाएगा तो प्लांट को रोकना पड़ेगा, फ्यूल इजेक्ट करना पड़ेगा, नया फ्यूल डालना पड़ेगा, फिर से प्रोसेस शुरू करना पड़ेगा। तो एक फ्यूल जितना लंबा चलेगा उतना ज़्यादा प्लांट की एफिशिएंसी होगी। तो यहाँ पे T V S two M nuclear fuel दिया गया है इंडिया को, किसके द्वारा? Rosatom state corporation of India के द्वारा। ये जो पर्टिकुलर नया फ्यूल है जिसके कुछ पैचेस अभी के लिए दिए गए हैं, दो functioning units of KNPP के लिए, जिसको V V E R एक हज़ार रिएक्टर्स फॉलो करते हैं, ये क्या बोल रहा है कि फ्यूल साइकिल अब 18 महीने की हो जाएगी। मतलब पहले जो फ्यूल इंसर्ट किया जाता था वो 12 महीने चलता था, अब 18 महीने चलेगा। मतलब ये जो लेटेस्ट फ्यूल है ये ज़्यादा एफिशिएंट है और एक बार फ्यूल इंसर्शन हो गया तो 18 महीने तक वो रिएक्टर यहाँ पे चलता रहेगा। तो मतलब ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव और रिलायबल है। पहले जो फ्यूल इंसर्ट कर रहे थे वो 12 महीने चल रहा था, अब हम जो फ्यूल इंसर्ट करेंगे वो 18 महीने चलेगा। तो जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का T V S two M nuclear fuel दिया गया रोजाटोम स्टेट कॉर्पोरेशन के द्वारा, ये नो डाउट हमारे कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट की एफिशिएंसी को बढ़ा देगा। फिर ये जो नया फ्यूल है वो यूरेनियम कैपेसिटी भी इसकी ज़्यादा है, इसके अंदर 7.6% फ्यूल मटेरियल ज़्यादा है जो एक्चुअली में एनर्जी प्रोवाइड करता है। प्लस इस फ्यूल के होते हुए जो फ्यूल के बंडल्स को डैमेज होता था डेब्री की वजह से, वो भी यहाँ पे कम हो जाएगा। जो स्मॉल साइज्ड ऑब्जेक्ट्स होते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर के अंदर, वो जो ओवरऑल फ्यूल के स्पेंट होने के प्रोसेस को अफेक्ट करते हैं, वो इफेक्ट यहाँ पे कम होगा। लॉन्गर फ्यूल साइकिल्स होंगी, इकोनॉमिक एफिशिएंसी बढ़ेगी, ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। ऑलरेडी जो 18 मंथ की फ्यूल साइकिल वाला जो फ्यूल है वो रशिया के रोस्तोव एनपीपी और बालाकोवा एनपीपी प्लांट में ऑलरेडी यूज हो रहा है, चाइना के तियानवान एनपीपी प्लांट में ऑलरेडी यूज हो रहा है। तो ऑलरेडी इसकी टेस्टिंग रशिया और चाइना में होने वाले चलने वाले न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में हो चुकी है, तो इंडिया की न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में भी चलेगा, इस बात के चांसेस बहुत अच्छे हैं। GS paper three infrastructure energy में न्यूज़ आपको काम आएगी। इस न्यूज़ से आपको यह भी पता चलेगा कि रशिया के साथ बायलेटरल रिश्ते हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट है।
फिर भाई हिस्टोरियंस ने बोला है कि अगर आप कोई स्टडी कंडक्ट करते हो Racial purity के ऊपर तो वो सही नहीं होगा। सौ लीडिंग बायोलॉजिस्ट, हिस्टोरियंस, एंथ्रोपोलॉजिस्ट और इंटेलेक्चुअल्स ने एक चिट्ठी लिखी है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को और बोला कि ये जो आपका प्लान है, तो प्लान ये था कि जेनेटिक सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस चेक किए जाएंगे इंडियन पॉपुलेशन ग्रुप के डीएनए प्रोफाइल्स में। हर इंडियन पॉपुलेशन ग्रुप का डीएनए उठाया जाएगा, उन डीएनए के अंदर जेनेटिक सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस को कंपेयर किया जाएगा। अब कंपेयर किससे किया जाएगा? तो भाई आपको पता है कि इंडिया के अंदर बहुत जगहों पे एक्सकवेशंस होते हैं, जैसे लेट हड़प्पन एरा के जो स्केलेटन्स मिले हैं तो इसमें डीएनए तो मिला ही है। राखी गढ़ी हरियाणा में स्केलेटन्स मिले हैं और दुनिया में दूसरी जगहों पे स्केलेटन्स पाए गए हैं। तो उनके डीएनए प्रोफाइल्स को इंडिया के जो लोग हैं अभी जो जीवित पॉपुलेशन ग्रुप्स हैं उनके डीएनए प्रोफाइल से मैच किया जाएगा और देखा जाएगा कि बीच में कितनी डीएनए में जीन मिक्सिंग हुई है, क्या-क्या हुआ है, कौन सा ग्रुप कहाँ से उदय हुआ है, ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे करी जाएंगी। ऐसा कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ने बताया। ये मीडिया रिपोर्ट्स क्या बोल रही थी कि इस प्रोजेक्ट के अंदर एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, कुछ scientist Lucknow based Birbal Sahni institute of palaeo sciences के, एक प्रोमिनेंट आर्कियोलॉजिस्ट वसंत शिंदे जो कि डायरेक्टर हैं Deccan college post graduate research institute के, ये सब इस स्टडी में इन्वॉल्व होंगे। अब जैसे ही जीन प्रोफाइलिंग की और जेनेटिक सिमिलैरिटीज और डिसिमिलरिटीज की बात के रिस्पेक्ट में मुद्दा उठाया गया, भाई बवाल मच गया। लोगों ने बोला कि यार ये क्या तरीका है, ये क्या कर रहे हो, ये तो काम गड़बड़ है। मतलब पिछले दस हजार सालों में अगर आप इंडियन पॉपुलेशन में म्यूटेशन और मिक्सिंग की बात करोगे तो इसका क्या मतलब है? क्या आप ये दिखाना चाहते हो कि कुछ रेसेस निचले लेवल की हैं, लो हैं, और कुछ रेसेस हाई हैं, कुछ रेसेस सुपीरियर हैं और कुछ रेसेस इंफीरियर हैं? क्या आप ये दिखाना चाहते हो? मतलब बेसिकली रेस के आधार, आप रेस ही सेग्रीगेट कर रहे हो। रेस एक गलत शब्द है आज की डेट में। रेस कहीं ना कहीं रिलीजियस के आधार पर, ओवरऑल आपके स्किन के कलर के आधार पर, आपके बोन स्ट्रक्चर के आधार पर सेग्रीगेशन करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल वेस्ट इंडीज में जो लोग रहते हैं, जो ब्लैक है, उनको नीग्रो रेस का बोला जाता है, ठीक है ना। इंडिया में इंडियन ब्राउन रेस बोल लीजिए आप। तो बेसिकली जो अलग-अलग रेसेस हैं, ये एक तरीका है ह्यूमंस को सेग्रीगेट करने का। और इसमें कई बार कुछ रेसेस अपने आप को सी सुपीरियर दिखाती हैं, जैसे नाजीज, जर्मन्स ने अपने आप को बहुत सुपीरियर बताया और पूरी दुनिया को इन्फीरियर बता दिया, ज्यूज को इन्फीरियर बता दिया तो ज्यूज को मारना शुरू कर दिया। तो रेस के आधार पर पहले ही बहुत ज़्यादा वायलेंस, क्राइम वगैरह हो चुका है। तो अब इस प्रकार की चीज़ें अगर इंडिया में आप एक स्टडी के थ्रू कंडक्ट करोगे तो ये तो इंडियन सोसाइटी को तोड़ के रख देगा ना। तो काफ़ी बवाल मचा इस बात को लेके। तो कहीं ना कहीं जब ज़्यादा बवाल मचने लगा तो जो शिंदे साहब थे, शिंदे साहब ने ओपनली यहाँ पे बोला कि नहीं भाई, मेरी बातों को मिसकोट किया गया, ऐसा कुछ भी नहीं कह रहे हैं हम कि हम यहाँ पे लोगों का सेग्रीगेशन कर रहे हैं या उनके बैकग्राउंड को चेक करने की कोशिश कर रहे हैं या फिर कोई सुपीरियर रेस या इन्फीरियर रेस का कंसेप्ट लेके आ रहे हैं, ये तो बस हम अपने शोध के लिए कर रहे थे। तो रेशियल स्टीरियोटाइपिंग हो सकती है इस प्रकार की स्टडी से, इस बात को लेके इस पर्टिकुलर टॉपिक को, इस पर्टिकुलर मीडिया रिपोर्ट को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। जीएस पेपर सिक्स, सेवन और ये फिफ्थ में आपको काम आएगी, सिक्स्थ में और सेवेंथ में आपको काम आएगी एंथ्रोपोलॉजी के अंदर। बेसिकली आप कह सकते हो कि ये ऑप्शनल में भी आपको काम आ सकती है।
फिर won't rule out war with Taiwan. China ने बोला है कि अगर ताइवान ने इंडिपेंडेंस डिक्लेयर की तो हम अटैक कर देंगे, हम सोचेंगे नहीं। शांग्रीला डायलॉग समिट हो रहा है आपका सिंगापुर में, US defence secretary Lloyd Austin पहुंचे, चाइना की तरफ से वी फैंगी पहुंचे। बीजिंग ने बोला है कि अगर ताइवान ने चाइना से अलग होने की बात की, इंडिपेंडेंस की बात की, तो हम अटैक कर देंगे। ताइवान हमारा है, अनडिस्प्यूटेडली हमारा है, हम अपने मदरलैंड का डिवीजन नहीं होने देंगे। ये यहाँ पे चाइना ने ओपन, मतलब चाइना ने ओपनली बोल दिया हम अटैक कर देंगे। यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के जो हेड है, इनका क्या बोलना ऑस्टिन साहब का कि भाई पीस और स्टेबिलिटी जरूर है ताइवान स्टेट में, स्टेटस क्यों बदलना नहीं चाहिए। चाइना ने बोला, ताइवान ने इंडिपेंडेंस बोला, हम अटैक कर देंगे। व्हाइट हाउस मदद करेगा कि नहीं करेगा, तो कुछ दिन पहले क्या हुआ कि जो बाइडन से एक रिपोर्टर ने सवाल पूछा कि भाई अगर चाइना ताइवान पर अटैक करता है आप मदद के लिए जाओगे? जो बाइडन ने बोल दिया मैं जाऊंगा। बाद में उनके फॉरेन ऑफिस ने क्लैरिफाई किया कि नहीं भाई हमारी पॉलिसी है स्ट्रेटेजिक एम्बिग्यूटी की, मतलब यूएस यहाँ पे क्लियर नहीं कर रहा है कि कल की डेट में ताइवान के ऊपर अटैक होता है तो वो जाता है कि नहीं जाता है। इसको आप बोलते हो policy of deliberate ambiguity, strategic ambiguity, मतलब फॉरेन पॉलिसी में हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे वो हम देखेंगे, ठीक है ना। एक डेटरेंस स्ट्रेटजी, मतलब इस प्रकार की पॉलिसी में कंफर्म भी नहीं है कि हम मदद के लिए आएंगे, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत मदद बैक एंड से करेंगे, हो सकता है फुल फ्लैट करने लगे, वो डिपेंड करेगा उस समय पे हिसाब से कि हमें करना है कि नहीं करना है। फिर जापान भी यहाँ पे वार्निंग दे रहा है, जापानी प्राइम मिनिस्टर फ्यूमियो किशिदा ने बोला है कि यूक्रेन पे तो आज अटैक हुआ है, कल की डेट में ईस्ट एशिया में अटैक हो सकता है, मतलब जापान और ओवरऑल ये चाइना के बीच में भी जंग छिड़ सकती है, ताइवान को लेकर जंग छिड़ सकती है, रूल्स बेस्ड ऑर्डर को फॉलो करना चाहिए कंट्रीज को, मतलब बेसिकली चाइना के अगेंस्ट ये क्रिटिसाइज कर रहे हैं दबे शब्दों में। जिस पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशंस में न्यूज़ काम आई।